Hello and welcome to Medico Magic. Medico Magic में आपका स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, क्या आपको भी लगता है कि आपका जो बॉडी वेट है वो कुछ ज़्यादा ही इंक्रीज़ हो रहा है? आपकी जो पर्सनैलिटी थी वो पहले कुछ और थी, अब कुछ और दिखने लगी है। आप अपने आप को देख के ये सोचने लगे हो कि मैं पहले क्या थी, अब क्या हो गई हूँ। और अब सोच रहे हो अपना बॉडी वेट कम करने के लिए क्या किया जाए। तो मैं आपको बता दूँ कि सोचने मात्र से कुछ होने वाला नहीं है। तो अब होगा कैसे, क्या करना है, कैसे करना है, और उसके लिए कोई ट्रीटमेंट, कोई मेडिसिन है तो क्या है, क्या उसके कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं। तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं यही सब के बारे में। मैं आपको बता दूं कि मैं ये वीडियो में कोई ऐसा जादुई नुस्खा नहीं बता दूंगा कि आप बस वीडियो देख लो और आपका बॉडी वेट जो है वो कम होने लगे। ना ऐसी कोई मेडिसिन बताने वाला कि आप उसको खा लो तो आपका वज़न जो है ऑटोमेटिकली कम होने लगे, दिन ब दिन आपको रिजल्ट दिखने लगे। ऐसा भी नहीं होने वाला। अगर आपको ऐसा लगता है तो आप ये मत देखो, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, ना मैं ऐसा कुछ बताने वाला हूँ। मतलब फिर भी आपको अपना बॉडी वेट कम करना है और आप ये वीडियो देख भी रहे हो तो आपको जो कुछ भी मैं आपको बताऊँ वो आपको फॉलो करना होगा, फिर आपको आपके जो रिजल्ट है वो दिखने लगेगी। इस बात की मैं गारंटी लेता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। जब भी वेट लॉस करने की बात होती है तो अक्सर लोग ऐसा वीडियो ढूंढते हैं, मतलब ऐसी ट्रिक और ऐसी रिसर्च में लग जाते हैं कि ऐसा कोई तरीका है जिससे हमारा बॉडी वेट एकदम आसान तरीके से कम हो जाए। सबसे पहले हम बात करते हैं कि वेट लॉस का मतलब क्या होता है, मतलब वज़न कम करने का मतलब क्या होता है। इसका रिलेशन है बॉडी फैट से, मतलब कि बॉडी से जो एक्स्ट्रा फैट है उसको कम करना और आपकी जो मसल्स है उसको इंक्रीज़ करना। बात करते हैं एक इंपॉर्टेंट पॉइंट की कि आपको आपका वज़न कम करने में कितना टाइम लग सकता है। कई सारे आपने एड्स देखे होंगे कि एक हफ्ते में तीन किलो, पाँच किलो, महीने भर में दस किलो, बारह किलो आपका वज़न कम हो सकता है। तो ये क्या रियलिस्टिक वेट लॉस गोल होता है? तो रियलिस्टिक वेट लॉस गोल के बारे में भी समझना बहुत ज़रूरी है। साइंटिफिकली अगर देखा जाए तो हमारी जो बॉडी है वो एक हफ्ते में पॉइंट फाइव से वन के जी वेट जो है वो कम कर सकती है, इससे ज़्यादा नहीं। That can be one percent of our body weight, मतलब कि अपने बॉडी का वन परसेंट वज़न जो कम करने में टाइम लगता है वो एक हफ्ता हो सकता है। वो भी तब जब आप अपनी डाइट को प्रॉपरली फॉलो करें और एक्सरसाइज करें जितनी आपको नीड है, मतलब आपके बॉडी को जितना वेट कम करना है, जितना फैट कम करना है, उस हिसाब से आपको एक्सरसाइज करनी पड़ेगी, उस टाइम तक एक्सरसाइज करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं कि मोटिवेट हो गए बस दो मिनट कर ली, चार मिनट कर ली, उसके बाद डीमोटिवेट हो गया कि मेरे से नहीं होगा और जाके सो गए और खा लिया जो खाना है वो। आपको प्रॉपरली एकदम सिस्टमेटिक वे में काम करना पड़ेगा अपने ऊपर, तब जाके आपका बॉडी वेट जो है वो कम होगा।
और आप अपने लिए ऐसा कोई गोल ना बनाएँ कि मुझे एक हफ्ते में इतना वेट लॉस करना है, एक महीने में इतना वेट लॉस करना है। जितना स्लो आपका वेट लॉस प्रोसेस है तो आप उसे लंबे समय तक सस्टेन भी कर पाएंगे। तो आपकी जो सोच है वो हेल्दी वेट लॉस की होनी चाहिए, सस्टेनेबल वेट लॉस की होनी चाहिए और आपका जो एम है वो फैट लॉस का होना चाहिए, ना कि मसल्स लॉस का। अब हम कुछ इजी टिप्स के बारे में बात करते हैं जिनको फॉलो करके ना सिर्फ आप अपनी हेल्थी लाइफस्टाइल को कंटिन्यू कर सकते हो, बल्कि आपकी जो फैट लॉस चल रही है वो भी काफ़ी अच्छे से होगी। तो इसके लिए आप सब्जियों को अपना दोस्त बनाइए, जितना हो सके आप वेजिटेबल्स को कंज्यूम करिए। पर जब भी आप वेजिटेबल्स कंज्यूम करें तो कोशिश करें कि आप सीजनल वेजिटेबल्स को ही कंज्यूम करें। और हाँ, वेजिटेबल्स को कभी भी ओवर कुक ना करें और उसमें ज़्यादा ऑयल भी ना डालें। जितना हो सके उसको हेल्दी फॉर्म में खाने की कोशिश करें, या, या तो सैलेड फॉर्म में खाने की कोशिश करें, या कोई सूप के फॉर्म में, या कोई वेजिटेबल जूस के फॉर्म में आप उसको कंज्यूम कर सकते हो। इसके अलावा फाइबर्स को भी अच्छी क्वांटिटी में अपने आप अपनी डाइट में ऐड करें। तो फाइबर्स को अपनी डाइट में शामिल करने के लिए वेजिटेबल्स का यूज़ आप ज़्यादा करें, फ्रूट्स का भी यूज़ आप ज़्यादा ही करें और ग्रेन्स का भी यूज़ करें। और कोशिश करें वो जो ग्रेन्स हैं, होल ग्रेन्स और होल पल्सेस को ही आप चूज़ करें। और आपका जो डिनर का टाइम है वो कोशिश करें कि जल्दी से जल्दी आप उसको कंज्यूम कर सकें, मतलब टाइम से पहले, मतलब कि सात बजे से पहले। और कोशिश करें आपका जो डिनर है वो लाइट क्वांटिटी में हो, ज़्यादा हैवी ना हो। ऐसा करने से ना सिर्फ आपको बॉडी फैट कम होगा, बल्कि जो इनडाइजेशन वाली प्रॉब्लम होती है, मतलब ब्लोटिंग, एसिडिटी जैसे प्रॉब्लम को आपको फेस नहीं करना पड़ेगा। आपका जो डाइजेशन है वो टाइम से पूरा हो जाएगा। मतलब कोशिश करें कि आप अपने डिनर को तीन साढ़े तीन घंटे सोने से पहले कंज्यूम कर लें। वज़न कम करने के लिए वाटर इनटेक भी हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। पानी को जितनी ज़्यादा क्वांटिटी में आप पी सकते हो उतनी ज़्यादा क्वांटिटी में पिए। मतलब दिन में दस से बारह गिलास पानी ज़रूर पिए। पानी को पानी की तरह ही पिए, सोडा जूसेस के फॉर्म में उसको ना गिने। और कोशिश करें जितने भी आपकी कैफीनेटेड ड्रिंक है उसको कम करें। वेट कम करने के लिए आपको अपने आप को स्ट्रेस फ्री रखना भी ज़रूरी है, जिसके लिए रेस्ट बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसीलिए sleep has an very important role in weight loss. आप अपनी नींद को कॉम्प्रोमाइज़ बिल्कुल ना करें, प्रॉपर रेस्ट करें। और अगर आपको स्ट्रेस रहता है तो आप स्ट्रेस रिलीविंग मेडिटेशन कर सकते हैं, योगास कर सकते हैं। अब बात करते हैं आप अपना वेट लॉस गोल्स को अचीव कैसे कर सकते हैं। इसको अचीव करने के लिए आपको आपकी बॉडी की हेल्थ और अपने बॉडी में जाने वाले न्यूट्रिशन को ट्रैक करना बहुत ज़रूरी है। बॉडी फैट लॉस करने का प्रॉपर रिलेशन कैलोरी इनटेक और कैलोरीज एक्सपेंडिचर से होता है। मतलब कितनी कैलोरीज हम इनटेक कर रहे हैं और कितनी कैलोरीज को यूटिलाइज़ कर रहे हैं। मतलब आपको अपना फैट लॉस करने के लिए आप अपना कैलोरी इनटेक कम कर दें और जो कैलोरी इनटेक कर रहे हो उसका एक्सपेंडिचर ज़्यादा कर दें, मतलब कि कैलोरी का यूज़ ज़्यादा कर दें। मतलब आप जितनी कैलोरीज इनटेक कर रहे हो कैलोरीज बर्निंग उससे डबल करनी है।
आइए अब जानते हैं कि डिफरेंट न्यूट्रिशंस का क्या रोल्स होता है अपना बॉडी फैट कम करने के लिए। सबसे पहले बात करते हैं कार्बोहाइड्रेट्स की। जब भी वेट लॉस करने की बात होती है तो लोगों को लगता है कि अपने अपने खाने में से कार्ब्स को निकाल दिया जाए, पर ऐसा नहीं है। जो कार्बोहाइड्रेट है वो हमारी बॉडी का बहुत ही इम्पोर्टेंट न्यूट्रिशन है जो कि हमें एनर्जी देता है। तो ज़रूरत क्या है? ज़रूरत है सही कार्बोहाइड्रेट को पहचानने की और उन्हें राइट अमाउंट में अपने खाने में शामिल करने की। आप अपनी डाइट में कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट को ऐड करें जो कि वोल वीट्स से मिलते हैं। ये जो कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट होते हैं उसमें भरपूर मात्रा में विटामिन्स, न्यूट्रिशंस और मिनरल्स होते हैं। तो वेट कम करने के प्रोसेस में प्रोटीन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, क्योंकि वेट लॉस के प्रोसेस में हम अपने मसल्स को लॉस नहीं करना चाहते, खाली फैट को लॉस करना चाहते हैं। इसीलिए राइट अमाउंट ऑफ प्रोटीन का बॉडी में शामिल करना बहुत ज़रूरी है। अब तीसरे न्यूट्रिशन की बात करें जो कि है फैट। क्या वज़न कम करने के लिए आपको बिल्कुल ही फैट खाना बंद कर देना है? ऐसा नहीं है। फैट भी हमारी बॉडी के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है। कुछ विटामिन के एब्जॉर्प्शन के लिए फैट जो है एक इम्पोर्टेंट रोल रोल प्ले करता है। इसीलिए कुछ मात्रा में बॉडी में फ़ैट को शामिल करना ज़रूरी है। फैट्स खा सकते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आप सभी तरह के फैट्स खा सकते हैं। फैट्स अगर खा रहे हैं तो हेल्दी फैट्स को चूज़ करना ज़रूरी है। फैट की क्वांटिटी को कम करना ज़रूरी है। साथ ही जो अनहेल्दी फैट है जो कि मार्केट में बनी हुई डीप फ्राइड डिशेस से और जो पैक्ड फूड होते हैं उसमें होता है, इसे अवॉइड करना बहुत ज़रूरी है। मतलब कि आपको बिल्कुल भी जंक फूड का इंटेक नहीं करना है। मतलब कि आप जो इतनी स्ट्रिक्ट डाइट फॉलो कर रहे थे आठ दिन से और इतनी एक्सरसाइज कर रहे थे, अगर आपने एक भी दिन उसको अनफॉलो कर दिया और एक जंक फूड खा लिया तो आपका मतलब आठ दिन की मेहनत जो है वो एक ही दिन में ख़त्म हो जाएगी। फिर आप ये मत सोचना कि जो मेरा बॉडी वेट है वो कम क्यों नहीं हो रहा। ऐसे फूड का इंटेक तो बिल्कुल नहीं करना है जिसको बनाते टाइम जो ऑयल है वो बार बार हीट हो रहा है, जिसमें यही सब आता है मार्केट में जो बने हुए फ्राइड चीज़ें होती है, पैक्ड वाले जो खाने होते हैं। तो इन सब चीज़ों को अपने खाने में से एलिमिनेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बात करते हैं विटामिन्स और मिनरल्स की। विटामिन्स एंड मिनरल्स जो हैं वो हमें कैलोरीज नहीं देते, बट हमारे बॉडी के वाइटल फंक्शनिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और इन्हें राइट क्वांटिटी में ऐड करने से वेट लॉस में भी काफ़ी मदद मिलती है, क्योंकि विटामिन्स और जो मिनरल्स हैं वो मेनली हमें मिलते हैं वेजिटेबल्स और फ्रूट में से। तो इन्हें आप अच्छी क्वांटिटी में अपनी डाइट में ऐड करें। अब बात करते हैं वज़न कम करने के लिए किन चीज़ों से दूर रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप वाकई में अपना बॉडी फैट कम करना चाहते हैं तो जितने भी शुगरी प्रोडक्ट होते हैं जैसे कि चीनी, मिठाइयाँ, केक्स, पेस्ट्रीज़, इनका इस्तेमाल कम करें या फिर आप इनको बिल्कुल ही अवॉइड कर दें।
और इसके साथ ही जो पैक्ड फूड्स होते हैं, जैसे कि बिस्किट, टोस्ट, नमकीन्स, इन सबसे भी दूर रहना ज़रूरी है। इसके अलावा हाई फैटी फ़ूड जैसे कि cheese, butter, mayonnaise, fatty cheesy sandwiches, इन सबको अपने खाने में कम करना बहुत ही ज़रूरी है। बट बट अगर आप ये सब चीज़ें अपने खाने में कम कर रहे हैं तो आप स्नैक में क्या खा सकते हैं? तो बात करते हैं क्या खा सकते हैं। इसमें आप नट्स खा सकते हैं, ऑयली सीड्स खा सकते हैं, फ्रूट्स खा सकते हैं। आप होल सीड्स जो होते हैं, चने, मूंग, इसको आप मिनिमम क्वांटिटी ऑफ ऑयल में फ्राई करके अच्छे से बना के खा सकते हैं, या किसी भी प्रकार का होममेड सूप पी सकते हैं। ना सिर्फ आपका पेट भरेंगे बल्कि आपकी हेल्थ में, आपकी फैट लॉस जर्नी में भी काफ़ी मदद करेंगे। डाइट को रेगुलेशन करके आप अपने बॉडी में जाने वाले कैलोरीज को तो रोक सकते हैं। इसके अलावा कैलोरीज का यूटिलाइजेशन भी बहुत ज़रूरी है। रीयूटिलाइजेशन दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है वज़न कम करने के लिए। कैलोरीज यूटिलाइजेशन करने का एक ही तरीका है, फिज़िकल एक्टिविटीज़ या एक्सरसाइजेस। फिज़िकल एक्टिविटीज़ और एक्सरसाइज को आप अपने डेली रूटीन में ऐड करें। अब इसे किस तरीके से किया जाए, मतलब फिज़िकल एक्टिविटीज़ और एक्सरसाइज किस तरीके से की जाए, तो इसके तीन पहलू हैं। पहला पहलू जो है वो है स्ट्रेचिंग। आप जब भी अपनी एक्सरसाइज स्टार्ट करें तो आप अपनी बॉडी को पहले स्ट्रेच करें अच्छी तरीके से। दूसरे पहलू की बात करें तो वो है एरोबिक एक्सरसाइजेस। आप अपनी एक्सरसाइज में एरोबिक एक्सरसाइज ज़रूर शामिल करें, जैसे walking, running, cycling, jogging, cycling, जो आपको पसंद है वो आप कर सकते हैं। या इसके अलावा आप कोई स्पोर्ट्स भी खेल सकते हैं। आप जिम भी जा सकते हैं, जुम्बा क्लासेस भी ज्वाइन कर सकते हैं। कुछ ना कुछ तो आपको करना ही होगा, खाली सोचने मात्र से कुछ होने वाला तो है नहीं। आपको मेहनत करनी होगी, इतना पसीना निकालना होगा कि सामने वाला भी बोले कि आप इतनी मेहनत जो कर रही हो एक ना एक दिन ज़रूर रंग लाएगी। और जो तीसरा पहलू है वो अक्सर छूट जाया करता है, वो है मसल स्ट्रेंथनिंग और रेजिस्टेंस एक्सरसाइजेस। ध्यान रहे कि इन्हें ना छोड़ें, अपने लाइफस्टाइल में रेगुलरली इन्हें करते रहें कि आप अपनी ये प्रोसेस में आप अपने मसल्स को प्रिजर्व कर सकें या फैट लॉस अचीव कर सकें। एट द पॉइंट मैं आपको यही सलाह देना चाहूँगा कि आप जो भी खाएँ, बॉइल्ड खाएँ, उबला हुआ खाएँ, फ्राइड चीज़ बिल्कुल ना खाएँ। जितने भी ये जो बॉडी बिल्डर होते हैं वो कसम खा लेते हैं कि आज के बाद जो बॉयल
जो फ्राइड फ़ूड है वो तो खाना ही नहीं है।
वो चिकन भी खाते हैं तो एकदम बॉयल करके खाते हैं, अंडे भी बॉयल ही खाते हैं, जो चने हो गए, राजमा हो गए, मूंग हो गई, सब बॉयल ही खाते हैं, फ्राई करके नहीं खाते। तो आप भी कोशिश करिए कि जितना भी आप फूड इंटेक करें वो सारा बॉइल्ड ही हो, फ्राइड ना हो। पार्ट वन को हम यहीं ख़त्म करते हैं और पार्ट टू में हम जानेंगे एक ऐसी मेडिसिन के बारे में जिसकी कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है और काफ़ी इफेक्टिव है वेट लॉस के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मैं डॉक्टर सूरज आप लोगों के लिए ऐसी वीडियो लाते रहूँगा। आज के लिए भी आपका तहे दिल से धन्यवाद जो कि आपने इतना लंबा वीडियो सुना और देखा।
ऐसे ही मैं अपने दिल की बात आप लोगों तक पहुंचाता रहूँगा। आप बस चैनल को सब्सक्राइब रखें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन रखें, जैसे कि मेरे पास जितनी भी नॉलेज है वो आप सबको बस ऐसे ही देता रहूँ। अब लेता हूँ आप लोगों से विदाई, मिलता हूँ एक नई वीडियो में एक नए जोश के साथ, एक नई मेडिसिन के साथ, एक नई और कुछ यूनिक इन्फॉर्मेशन के साथ, जो कि आप लोगों को बड़ी काम आएगी।
शेयर करें वीडियो अपने उन दोस्तों को जिसको वेट लॉस करने की बहुत ही ज़्यादा आवश्यकता है आज के टाइम में।